दोस्तों नमस्कार, यहाँ बात करते हैं योग आयुर्वेद स्वास्थ्य के बारे में। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा आलू के बारे में।
आलू के लाभ। दोस्तों, आलू को सभी जानते पहचानते एवं हर घर में इसका भरपूर उपयोग होता है। आलू का वनस्पतिक कुल सोलेनेसी है। आलू का मूल स्थान दक्षिण अमेरिका है। सत्रहवीं सदी में पुर्तगालियों द्वारा यहाँ भारत में लाया गया। आजकल इसकी खेती लगभग पूरे भारतवर्ष में बड़े पैमाने पर होती है। विशेषकर बंगाल, पंजाब, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात, बिहार में इसका पैदावार ज़्यादा होती है। यह अनेक प्रकार का होता है, जैसे देसी, विलायती, पहाड़ी, लाल, सफ़ेद आदि। इसे संस्कृत में आलूक, हिंदी में आलू, अंग्रेजी में पोटैटो कहते हैं। आलू में क्या क्या पाया जाता है, यानी रासायनिक संगठन। आलू में आर्द्रता 74.7, प्रोटीन 1.6, वसा 0.1, खनिज द्रव्य 0.6, सूत्र 0.4, अन्य कार्बोहाइड्रेट 22.6 प्रतिशत तथा कैल्शियम 10, लौह 0.7, गंधक 37, विटामिन ए 14, विटामिन सी 17 मिलीग्राम होते हैं। कार्बोहाइड्रेट में मुख्य मात्रा स्टार्च का पैंसठ से 80 प्रतिशत होता है। प्रत्येक आलू में तीन भाग होते हैं। ऊपर के छिलके के नीचे एक चौड़ी पट्टी सी होती है। यह आलू का महत्वपूर्ण भाग सारे आलू का 10 प्रतिशत होता है। इसी भाग में प्रोटीन, खनिज लवण आदि अधिक होते हैं। जब हम आलू का छिलका हटाते हैं तो यह महत्वपूर्ण भाग भी हट जाता है। इसे भीतर भीतर आलू का गूदा रहता है, जो संपूर्ण आलू का 79 प्रतिशत होता है। आलू के गुणधर्म। दोस्तों, आपको पता है आलू कई प्रकार के होते हैं। उसमें लाल आलू सबसे अच्छा कहा गया है। पहाड़ी आलू भी चिकनाई युक्त और स्वादिष्ट होते हैं, जो पचने में अच्छे होते हैं। किंतु सफ़ेद और पीले आलू गुणों में हीन समझे जाते हैं। अन्य हरे, नीले, काले आलू हानिकारक होते हैं, उन्हें उपयोग में नहीं लाना चाहिए।
आलू मधुर रसयुक्त, मधुर विपाकी, गुरु गुणयुक्त तथा उष्णवीर्य वाला होता है। यह शुक्रवर्धक तथा कामोद्दीपन है। यह अफारा पैदा करने वाला रक्तवर्धक, बल्य बृंहण। दोस्तों, इसका साग स्वादिष्ट, रुचिकर, शक्तिदायक और वात कफ के रोगों में लाभदायक है। यह खांसी, श्वास, प्रतिश्याय, जुकाम आदि में भी लाभदायक है। यह ग्रहणी, अतिसार या दस्त, सुजाक, आतशक आदि में यह हानिकारक है। इसके अधिक सेवन से चर्बी बढ़ती है। कुछ लोगों का अनुभव है कि इसके निरंतर खाने से गठिया रोग की उत्पत्ति होती है। इसके अतियोग से मूत्र नलिका में जलन होने लगती है। पुरानी कब्ज और रक्त विकार के रोगों को भी इसके इसका सेवन नहीं करना चाहिए। गर्मी के मौसम में इसका अल्प मात्रा में सेवन करना चाहिए। दोस्तों, स्कर्वी के रोगी को आलू खाने को देना चाहिए। कमज़ोर बच्चे के लिए आलू उपयोगी है। अच्छे आलूओं को छिलके सहित पीसकर या कद्दूकस में कसकर उन्हें मंद आंच पर भूनकर चूर्ण बना ले। यह चूर्ण दूध की मलाई के साथ सेवन कराने से बालक शीघ्र ही हष्ट-पुष्ट हो जाते हैं। इस पाउडर को दूध के साथ मिलाकर भी सेवन किया जा सकता है। यह पाउडर बालकों के लिए उत्तम खाद्य एवं पेय के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है। आग से जल जाने पर आलू को पत्थर पर पीसकर लेप कर दे। इससे न फफोला होगा और जलन भी दूर हो जाएगी। यहाँ दो तीन बार लेप करने से जला हुआ घाव शीघ्र ही भर जाता है।